हेलो इस्टूडेंट तो अब हम इस वीडियो में प्रश्णावली 1.1 के 11 वे कोश्चन को देखते हैं कि हम इस कोश्चन को किस तरीके से सौल पर सकते हैं और सल्यूशन देखने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो सबसे पहले जाकर चैनल को सस्क्राइब कर ले और सबसे मैं तो पूर्ण बैल एकन को ओल पर प्रेस कर ले जिससे क्या है मैं जब भी क्लास 12 से रिलेटिड कोई भी वीडियो अपलोड गरूँ तो उसकी नाटिक्वेशन आपके पहले जा सके ठीक है तो हमें इसका 11 वा कोश्चन दे रखा है यह आपके सामने भी लिखा है मान लीजिए हमें एक फंक्शन दे रखा है जो कि हमारा है आर से आर मयानी की वास्तिविक संख्या रखा है जो कि अमारे पास fx बराबर होगा x की पावर 4 के दुआरा परिवाशित है सही उत्तर का चैन कीजिए हमें आप चार आप्शन दे रखा है इसमें से हमें बताने की कौन सा आप्शन सही होगा पहला हमें दे रखा है कि जो फलन हमारा F है वो हमारा EK की अच्छादक होगा दूसरा option हमें दे रखा है कि जो हमारा फलन F होगा वो हमारा बहुएक अच्छादक होगा ऐसे हमें तीसरा दे रखा है कि F हमारा EK की तो होगा लेकिन अच्छादक नहीं होगा ऐसी हमें D दे रखा है कि F ना तो 1-1 होगा और ना अच्छा दग होगा तो इन 4 option में से बताना है कि हमारा कौन सा option सही होगा तो इस question को करने से पहले ही मैं आपको बता देता हूँ कि आपको chapter 1 के जो definition है या जो उसमें formula है वो आपको पता होने चाहिए जैसे इसमें formula क्या हो गई कि 1-2 definition क्या हो गई अच्छा दग क्या हो गई हमारे या बहु एक क्या हो गई या आपको पता होने चीए अगर आपको पता है तो ठीक है अगर अभी तक आपको नहीं पता है तो मैंने पहले chapter के formula के उपर एक प्रॉपर वीडियो बना रखिए अगर आपको वीडियो देखनी हो तो उसका लिंक आपको उपर i button पर मिल जाएगा वहाँ से जाकर आप देख लेना इस question में आपको दो चीज़ों का ध्यान रखना है वो मैं आपको बता देता हूँ यहाँ पर पहले आपको फ़लन ध्यान रखना है कि कहां से कहां तक है r से r में इस बात का ध्यान रखना है और दूसरा हमें क्या फ़लन दे रखा है यहाँ पर fx ब्रावर x की बावर 4 यह ध्यान रखना है ठीक है इसके बाद इसमें हम condition लगाएंगे जो हमें option में दे रखी हैं और ये function जिन condition को satisfy कर रहा होगा वो option हमारा सही होगा तो अब देखते हम इसके solution को तो यहां से हमारा solution का solution इस्टार्ट हो जाएगा यहां पर हमें function दे ही रखा है fx बराबर x की power 4 और हमें फलन दे रखा है r से r में तो let कर लेंगे हम a को a हमारा क्या होता है प्रांत होता है इसके अंदर जो अव्यव होंगे वो हमारे कैसे होंगे real number वाले ही जो हमें फलन दे रखा है वो r से r में है पहला वाला जो r दे रखा है वो हमारा प्रांत हो जाएगा और जो दूसरा वाला आ रहे है हमारा सह प्रांत हो जाएगा तो यहाँ पर जो हमारा प्रांत है वो हमारा क्या है समुच्चे A है उसके अंदर जो हमारे अव्यव है माइनस दो, माइनस वन, जीरो, एक, दो यह जो सारे अव्यव है और इस साइड में आ जाएगा हमारा से प्रांत ठीक है और जो हमारा प्रांत होता है उसको हम X भी बोलते हैं मैंने नीचे लिग भी रखा है और जो दूसी तर हमारा से प्रांत है वो हमारा FX होता है ठीक है जो हमें फलन में दे रखा होता है तो पहले हम इसमें condition लगाएंगे एक एक के लिए ठीक है अब इस question को हम दो method से solve कर सकते हैं ठीक है पहले method में क्या होगा कि हम उसी एक diagram से बता देंगे कि हमारी किस condition को satisfy कर रहा है या किस condition को satisfy नहीं कर रहा है ठीक है और इसका जो दूसरा method है उसके लिए मैं दो diagram बनाने पड़ेंगे लेकिन उसमें क्या है जो आप सब की समझ में आ जाए ठीक है पहला वाला method में last में बताऊंगा फिर बाद में आप comment करकर बताना कि दोनों method में से आपको कौन सा बढ़िया लगा ठीक है तो एक तरफ आजाएगा हमारा प्रांद दूसरी तरफ आजाएगा हमारा सह प्रांद तो प्रांद में जो हमन x की power 4 हमें दे रख था तो यहाँ पर fx बरावर आ जाएगा minus के 2 की power 4 अगर minus के 2 की power 4 करेंगे तो हमारा आ जाएगा 16 तो हमने यहाँ पर minus की 2 को 16 से मिला दिया ऐसे ही दूसरा है हमारे पास minus 1 तो minus 1 की power जह हम क्या करेंगे 4 तो हमारा कितना आ जाएगा 1 तो हमने इसे 1 से म जाएगा और 2 की पावर अगर हम 4 करेंगे वो हमारी plus की थी वो हमारी minus की तो भी हमारा 16 आएगा ठीक है तो आपको यहाँ पर दिख रहा हुआ कि minus 2 और 2 की जो image है वो एक ही बन रही है जो एक ही बन रही है 16 पर ऐसे ही जो हमारा minus 1 है और plus का बन एउन दोनों की image भी हमारी कि जो हमारा फलन है वो R से R में होना चाहिए यानि कि A के अंदर भी हमारी वास्तिविक संख्या होने चाहिए और B के अंदर भी हमारी वास्तिविक संख्या होने चाहिए तो अभी तो हमारी दोनों साइड में वास्तिविक संख्या आ रही है लेकिन अगर आपको परिवासा याद होंगी तो आप देखते ही बता देंगे कि हमारा बहु एक फलन होगा ठीक है क्योंकि एक एक फलन में जो हमारा प्रांत होता है उसकी जो image बनती है हमारी सह प्रांत में वो एक ही होनी चाहिए ठीक है दो नहीं हमारा R के अंदर यानि कि वास्तविक संक्याओं के अंदर आ रहा है कि अभ्यवों के सैप्रांथ B में यानि कि जो A के अंदर हमारे अभ्यव है उनके जो सैप्रांथ हमारा B है ये वाला इसके अंदर क्या है उबेनिष्ट प्रतिविम्ब यानि कि इनकी common image बन रही है ठीक है जैसे याँ पर minus 2 और 2 कि हमारी 1 image बन रही है 16 तो ये क्या है उबेनिष्ट प्रतिविम्ब बन रहा है आता है दिया गया फलन हमारा क्या होगा बहु एक होगा ना कि एकेगी ठीक है तो पहला तो हमारा यह आगया यहाँ पर यह एकेगी नहीं है हमारा क्या है बहु एक है ठीक है अब देखते हैं कि यह फलन हमारा अच्छादक होगा यह नहीं होगा ठीक है वो देखते हैं हम आगे और यह भी हमारा second method ही चल रहा है ठीक है first method तो हम एकदम कर लेंगे ठीक है लेकिन उसके लिए थोड़ा दिमाग चाहिए तो आप देखते हैं फिर हम अच्छादक वाली condition को अगर आपने इसकी definition पड़ रख्योंगी तो आपको पता होगा जो हमारी एक एकी वाली condition होती है जो हमारा प्रतिविम बनता है वो हम देखते हैं प्रांत से सह प्रांत में लेकिन जो हमारी अच्छादक की condition है उसमें जो प्रतिविम में बनता है वो हम देखते हैं से परांत से परांत में यानी की उल्टा देखते हैं अभी आपको ध्यान होगा हमने A से B में देखा था अब देखेंगे हम B से A में जैसे हमने जो A हमारा समुच्चे था जो हमारा परांत था उसके अंदर हमने अवयव लियते वास्तविक संख्याओं के तो उसके लिए हमें function दे रखा था ऐसे ही हम यहाँ पर let करेंगे b को लेकिन इसके लिए हमें function बनाना पड़ेगा ठीक है अब वो function कैसे बनाएंगे वो मैं आपको बता देता हूँ यहाँ पर तो सबसे पहले हम क्या करेंगे आपर माना fx बरावर लिख लेंगे y जो आपके सामने अब आभी गया होगा उसके बाद में हमें fx बरावर x की पावर 4 दे रखा है अब fx की value हमारे पास है पहली से ही तो यहाँ पर हमारा आजाएगा y बरावर x की पावर 4 यहां से हम x की value निकाल लेंगे तो x बरावार आ जाएगा y की power एक बटे 4 ठीक है तो अब यह हमारा function का गाम करेगा b के लिए ठीक है जो हमारा सै प्रांत है अब जैसे हमने प्रांत को लिट कर रहा था वैसे हम क्या करेंगे सै प्रांत को भी लिट कर लेंगे क्योंकि हमें दे रख था बनेगा फ्रांत है यहां जो हमने पहले लेट कर रहा था साघीक है अब एक इख करकर यह सारी value को हमने जो अभी बनाया है, x बरावर y की पावर 1 बटे 4, इसमें हम y की value को रखते रहेंगे, हमें x की value मिलती रहेंगी, तो हम देख लेंगे यहाँ पर जो हमारा जो प्रतिविंब है, वो हमारा सह परांत से परांत में बन रहा है या नहीं बन रहा है, ठीक है, तो उसको भी मैं आपको चित्र बनागरी समझाता हूँ, ठीक है, तो यह आपके सामने चित्र भी है, यहाँ पर हमारा a हो जाएगा प्रांत, और b हो जाएगा से प्रांत, और b के अंदर यह हमने अभी अभी ले रखे थे, minus 2, minus 1, 0, 1, यह हमारा x हो जाएगा, और यहाँ पर हमने fx बरावर y मान रखता, तो यहाँ पर वही लिखा है, ठीक है, अब एक एक करकर जो हमने function बनाया था, x बरावर y की पावर 1 बटे 4, इसमें हम y की value को रखते रहेंगे, x के मान हमारे पास आते रहेंगे, वो मैं आपको यहाँ पर दिखाता रहूँ अभी, तो पहले यहाँ पर रखते हम 0 तो यहाँ पर आजाएगा, y की जग आजाएगा, 0 और की पावर 1 बटे 4, तो यह भी हमारा 0 आजाएगा, यानि कि जो 0 होगा, उसकी इमेज हमारी प्रांत के अंदर बन जाएगी, ऐसे ही 1 भी रखेंगे, तो 1 की पावर हो जाएगा, 1 बटे 4 तो भी उसकी इमेज बन लेकिन ये सारे नंबर तो हमारे वास्तिविक संख्याओं के अंदर आते हैं, लेकिन ये हमारी वास्तिविक संख्याओं नहीं है, ठीक है, क्योंकि हमें जो फलन दे रखा था, वो R से R में होना चाहिए था, हमारा सह प्रांत में तो R आ रहा है, लेकिन प्रांत के अंदर R नहीं आ रहा ठीक है यानि कि यह हमारी अच्छादक की कर्णिशन को satisfy नहीं कर रहा ठीक है आप देखेंगे यहापर तो जो plus वाली संख्या हैंगी उनके प्रतिवी में तो हमें प्रांत के अंदर बन जाएंगे लेकिन जो minus वाली संख्या है उनके प्रतिवी में हमारे प्रांत के अंदर नहीं बन रहा है तो यह हमारी अच्छादक की कर्णिशन को भी satisfy नहीं करेगा ठीक है अब मैं आपको दिखा देता हूँ कि इसको हम लिखेंगे कैसे और यह आपको यहाँ पर दिब्बी रहा होगा कि से प्रांत बी ब्लॉंग्स करता है अमारा आर्मे यानि कि वास्तिविक संख्याओं में आमने जो बी लिया था वो ब्लॉंग्स करता है यह रिनात्मक वास्तिविक संख्याओं के प्रांत के के केसी भी अभी अपका प्रतिविम नहीं बन सकता है जो उमारी वास्तभिक, रिणात्मक संक्या हैं उनका जो परतिविम्ब है वो अमारा प्रान्त के अंदर नहीं हो सकता अतहे दिया गया फलन जो होगा अमारा अच्छादी नहीं होगा अब आपको ध्यान होगा कि यह अमारा एकए की भी नहीं था और अच्छादक भी नहीं था ठीक है तो एक वार मैं आपको option दिखा देता हूँ कि कौनसा option हमारा सही बैठर रहा इसमें तो पहला है हमारा कि F जो है वो एकए की अच्छादक है दोणों में से हमारा फलन कुछ भी नहीं था दूसरा फलन हमारा बहु एक अच्छादक है बहु एक तो था लेकिन अच्छादक नहीं था तो दूसरा option भी हमारा गलत हो जाएगा अब देखते हैं इसका अगला option तीसरा option में दे रखा है कि F AK की है किन्तु अच्छादक नहीं है और जो हमने प्रूफ करा था उसमें हमारा अच्छादक तो नहीं आया था लेकिन AK की भी नहीं आया तो तीसरा option भी हमारा गलत हो जाएगा चौत्य option में दे रखा है कि F ना तो AK की है और ना अच्छादक तो अब आपको ध्यान होगा कि F ना तो हमारा AK की आया था और ना अच्छादक आया था तो D वाला option हमारा सही हो जाएगा ठीक है और यह मैंने यहाँ पर लिख भी रखा है आपने देख भी लिया होगा कि आते हैं बिकल्प D सही है ठीक है तो यह है इसका right answer यह हमने answer निकाला था second method से ठीक है क्योंकि एक्जाम में यह एक number कहीं आएगा इसके लिए मैं आपको जो first वाला method है वो भी आपको बता देता हूँ यह जो second वाला method था भी यह common method था यह आप सबकी समझ में आ गया होगा ठीक है अब जो first method में बताने वाला हूँ उसके लिए बस आपको थोड़ा दिमाग लगाना पड़ेगा ठीक है अब वो मैं आपको समझा देता हूँ क्योंकि first method समझाने के लिए आपको second method आना चाहिए ता अब वो आपको आ चुगा है अब देखते हैं इसका first वाला method जिससे हम A की डाइगराम में दोनों बता देंगी कि एक एक होगा या नहीं होगा या चादक होगा या नहीं होगा पहले हम यहाँ पर प्रांथ ले लेंगे जैसे हमने यहाँ पर ले रख दे हैं उसके बाद हमने यहाँ पर fx जो फलन था उसमें यह value रखकर इनकी image भी निकाल ली थी हमने सहफ रांथ के अंदर जो आई थी हमारी 16,0,1 उसके बाद में जो हमारी परिवाशा होती है 1,1 की और बहू 1 की उससे हमें पता चल गया था कि हमारा बहू 1 होगा ठीक है तो पहला तो हमारा point यहां के लिए रोगिया वहां तक हमारी process सेम ही है अब दूसरी अच्छादक के लिए उसके लिए यहां तो हम जैसे मैंने भी पहले करवाया वैसे process करेंगे या उसके लिए हम यहां पर दिमाग लगाना पड़ेगा वो क्या लगाना पड़ेगा वो मैं आपको बदा देता हूँ अब यहां पर आप खुछ सोचना कि हमने यहां पर plus वाली संख्याई भी रखी एक अंदर और minus वाली संख्याई भी रखी उससे हमें यहां पर जो B है हमारा सहपरांद उसके अंदर हमें यहां पर plus की संख्याई मिल लहीं यहनिके हमने plus वाली भी रखी है के अंदर minus वाली भी रखी हमें हर बार क्या मिल रहा है plus वाली संख्याई तो यह जो हमारा फलन था वो था R से R में ठीक है अब A के अंदर तो हमारी वास्तिविक संख्याई आ रही है और B के अंदर यहाँ पर क्या है कि यहाँ पर तो प्लस वाली ही संख्याई आ रही है चाहे हम माइनस की भी संख्याई रग लें फिर भी हमारी प्लस की संख्याई आ रही है तो B में भी अमारा R ही आना चाहिए तो हम जो हमारा सहपरां तो उसमें उसमें अमारी कोई माइनस की भी संख्या हैंगे जए माइनस का 2, माइनस का 3 ऐसे ही ओर भी माइनस की संख्या आंगे हमारी वस्त्यूफिक संख्या के अंदर तो उनका जो प்.arbeit में है वो हमारा परांथ के अंदर नहीं होगा ठीक है जो process हमने अतनी लिख करके करी थी उसको हम ऐसे भी कर सकते हैं बस हम last में लिख देंगे कि यह हमारा सह परांथ क्यों नहीं होगा वो example में हम ऐसे करके लिख सकते हैं माइनस के 3 और माइनस के 2 का जो परतिविम्बे वो हमारा परांथ के अंदर नहीं बन रहा है अत्य है दिया गया फलन हमारा अच्छादक नहीं है ठीक है उसको हम इस तरीके से भी कर सकते हैं इसमें हमें क्या थोड़ा दिमाग लगाना पड़ेगा ठीक है और ऐसा हमें हर कोश्चन में कर नहीं पड़ेगा यहाँ पर मैंने आपको दोनों मेथट बता दिये हैं पहले वाला वी और दूसरे वाला वी तो जो भी आपको बड़िया लगा हो आप कमेंट करके बता देना कि आपको कौन सा मेथट अच्छा लगा अगर आपको जो आपकी प्रशनावली 1.2 है उसका पूरा सलीशन अगर आपको चाहिए हो तो उसके पूरे सलीशन के उपर मैंने एक अलग से वीडियो बना रखी है जिसका लिंक आपको डिस्क्रिशन में मिल जाएगा महाँ से जाकर आप देख लेना ठीक है अगर आप हमारे चैनल पर अभी नए हो तो सबसे पहले जाकर आप चैनल को सब्सक्राइब कर लें और सबसे मैं तुपूर्ण बेल आइगन को और प्रप्रेस कर लें मैं जब भी कलास 12 से रिलेटिड ऐसे ही और वीडियो अपलोड करूं तो उसकी नोटिविशन आपके पास से पहले जा सके ठीक है तो मिलते हैं फिर हम नेक्स्ट वीडियो में तब तक आप हमारी वीडियो को लाइक करें कमेंट करकर हमें बताएं कि आपको ये वीडियो कैसी लेगी आपके एक्जाम के लिए हैलफुल थी या नहीं थी और अपने दोस्तों के आज शेयर करना बिलकुल न भूलें और नेक्स्ट वीडियो का वेट करें